नमस्कार, मैं दीपाली, आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ। देखते हैं आज का दिन यानी कि 31 जुलाई 2023 कैसा जाने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि वालों के साथ। मेष राशि वालों, अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए पॉजिटिविटी से भरपूर हो सकता है। आज के दिन को आपको सोच के समझ के क्रिएटिव एक्यूमन आपका चूंकि हायर साइड पे रहेगा तो सोच समझ के आज के दिन को बिताने की ज़रूरत है। साथ ही साथ आज के दिन आपको कोई एक महत्वपूर्ण अपॉर्चुनिटी भी मिल सकती है जो आपके जीवन में चल रहा कोई भी जो ऑनगोइंग स्ट्रेस होगा उसको ख़त्म करने का कोई रास्ता, कोई ज़रिया कुछ ना कुछ आज के दिन आपको दिखाई देगा। साथ ही साथ आज के दिन आपके लिए प्रोफेशनली भी कुछ ना कुछ गुड न्यूज़ या गुड इंडि-, गुड इंडिकेशन आज के दिन देखने को मिल सकता है। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। आपके लिए सिचुएशंस बिल्कुल अनुकूल है वृषभ राशि वालों। मन आपका शांत रहेगा, विचारधाराएं आपकी प्रबल रहेंगी, लोग आपके काम की तारीफ भी करते हुए नजर आएंगे। लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव भी साझा होता हुआ नजर आएगा। साथ ही साथ आज के दिन अगर आप अपने परिवार के लिए कोई कलेक्टिवली सब लोगों का, सब लोगों से विचार विमर्श करने के बाद, उनके विचारों को रिव्यू करने के बाद कोई एक ऐसा ठोस निर्णय ले सकते हैं तो आज के दिन आपको लेना चाहिए, क्योंकि वो आपके और आपके परिवार के लिए काफ़ी ज़्यादा लाभदायक सिद्ध हो सकता है। आज के दिन आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति भी थोड़ा सा संवेदनशील रहने की ज़रूरत है। बात करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए। मिथुन राशि वालों, आज का दिन सामान्यतः जाएगा, कुछ खास उतार चढ़ाव चीज़ों में देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन परिस्थितियां अनुकूल होने के साथ साथ आज के दिन सेकेंड हाफ के दौरान छोटे समय, थोड़े समय के लिए छोटा कोई एक एस्पेक्ट आपके जीवन में छोटा मोटा स्ट्रेस होगा, वो आप उसको ओवर थिंकिंग की वजह से बड़ा बना लेंगे। तो कहने का मतलब ये है कि जब सारी सिचुएशन सामान्यतः चल रही हैं, सब कुछ ठीक चल रहा है, जहाँ पर एक छोटी सी सिचुएशन है जिसको आप कम्युनिकेशन या बातचीत करके सुलझा सकते हैं, तो उस पर ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। अपने आप को क्रिएटिविटी के साथ चलते हुए, प्रोडक्टिविटी की तरफ बढ़ते हुए अपने मन को शांत रखिए और जहाँ पर आपको लग रहा है कि आपकी एनर्जी वेस्ट होगी, उस थॉट प्रोसेस पे दिमाग खपाने की ज़रूरत नहीं है। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। सिचुएशंस आपके लिए बिल्कुल अनुकूल हैं, मन आपका शांत है, पारिवारिक स्थिरता बनी रहेगी, लोग आपके कामकाज की तारीफ करते हुए नजर आएंगे, पराक्रम में वृद्धि रहेगी, कॉन्फिडेंस लेवल भी ठीक है आपका। आज के दिन आपको बिल्कुल जिस स्पीड से चल रहा है वैसे ही बिताने की कोशिश करनी चाहिए। स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं भी दूर होती हुई नजर आएंगी। आप अपने अपने परिवार के साथ बिताए गए समय को आज के दिन यूटिलाइज कर सकते हैं। अगर आपके परिवार में कोई स्ट्रेस चल रहा है या कोई प्रॉब्लम चल रही है तो बातचीत करके आज के दिन आप उसको साझा कर सकते हैं। बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। आपके लिए परिस्थितियां सिंह राशि वालों बिल्कुल ठीक है, कोई विशेष चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। मन आपका शांत है, साथ ही साथ परिवार के किसी सदस्य की तरफ से जो आपको रेगुलर स्ट्रेस या प्रॉब्लम या परेशानी मिल रही थी, अब वो शांत हो जाएगी बाधा, अब आप आगे बढ़ सकते हैं। जो लोग नई नौकरी करने के इच्छुक हैं, नई जॉब चेंज करने के इच्छुक हैं, कुछ नया वातावरण क्रिएट करने के लिए इच्छुक हैं, कुछ नई एनर्जी, कुछ नई सिचुएशन अपने जीवन में लाना चाहते हैं, उनके लिए ऑलरेडी परिस्थितियां पॉजिटिव हो चुकी हैं।
इसी तरह से चलते चलिए, आपको सब तरह से पॉजिटिविटी दिखाई देगी। बस आज के दिन पेशेंटली स्ट्रेस को हैंडल करने की ज़रूरत है। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। कन्या राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन सामान्यतः जाएगा, कुछ खास नेगेटिविटी देखने को नहीं मिलेगी। जैसे चल रहा है वैसे ही चलता रहेगा। कॉन्फ्लिक्टिंग सिनेरियोज वर्क प्लेस पे अराइज हो सकते हैं, लेकिन कम्युनिकेशन को क्रिस्टल क्लियर रखने की ज़रूरत है। जिस कॉन्सेप्ट में, जिस संदर्भ में आप बात कर रहे हैं, सामने वाला भी उसको वैसे ही ले, इसकी आपको कोशिश करनी चाहिए। परिवार में शब्दों का प्रयोग सोच समझ के आज के दिन करने की कोशिश करिए। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। आपके लिए परिस्थितियां सामान्य रहेंगी। खुद के स्वास्थ्य की वजह से आप आज के दिन चिड़चिड़े हो सकते हैं, तो स्वास्थ्य संबंधी चिंताओं को आज के दिन दूर करने की कोशिश करें या स्वास्थ्य पर ध्यान देने की आज के दिन आपको कोई चेष्टा या कोशिश करनी चाहिए। साथ ही साथ आज के दिन आप उन सभी तथ्यों को फिर से विचार सकते हैं जहां पर आपको लगता है कि नकारात्मकता या नेगेटिविटी आपको परेशान कर सकती है। आज के दिन आप अपने और अपने परिवार के लिए कुछ ना कुछ पॉजिटिव क्रिएट कर सकते हैं। मन आपका शांत रहेगा, विचारधाराएं भी प्रबलतम शिखर को आज के दिन छूती हुई नजर आएंगी। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। आपका मन, आपका स्वास्थ्य, आपकी विचारधाराएं, आपका कॉन्फिडेंस लेवल सब कुछ ठीक है। आज के दिन जैसे चल रहा है वैसे चलाएं, कुछ नई चीज़ नहीं एक्सपेक्ट कर सकते आज के दिन, क्योंकि जिस तरह से आप चल रहे हैं वो नवीनता आपके जीवन में ऑलरेडी आ चुकी है। कुछ नया अगर बिजनेस आपका निजी व्यापार है और उसमें आप विस्तार करने की सोच रहे हैं तो आज के दिन आपको अपॉर्चुनिटीज़ दिख सकती हैं। अगर आप लोकेशन चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं तो आपके लिए कुछ अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट होकर सामने आ सकती हैं। आज के दिन अब्रॉड सेटलमेंट से भी रिलेटेड अगर आपकी कोई परिस्थिति चल रही है या कोई उलझन है तो वो भी आज के दिन सॉर्ट आउट होती हुई नजर आएगी। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। आपका दिन सामान्यतः जाएगा धनु राशि वालों, लेकिन आज के दिन आपको अपने संतान पक्ष से या परिवार की तरफ से कोई स्ट्रेसफुल सिचुएशन का सामना करना पड़ सकता है। मन को शांत रखिए, कॉन्फिडेंस लेवल में इजाफा होते हुए एक ही पेस, एक ही सिचुएशन पर चलते चलिए, आपको सब तरफ से पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। लंबे समय से चल रही अगर कोई परिवार के किसी सदस्य की बीमारी को लेकर आप चिंतित थे तो वहां पर अब आपको रिलीफ मिलता हुआ नजर आएगा। आज के दिन पेशेंटली परिवार में चल रही नेगेटिव सिचुएशन को आपको हैंडल करने की कोशिश करनी चाहिए। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। आपके लिए सिचुएशंस मकर राशि वालों बिल्कुल ठीक हैं, खास उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलेगा। भाई बहन से छुटपुट बहस हो सकती है, लेकिन उसको दिल में ना लेते हुए अपने शब्दों का प्रयोग सोच समझ कर करें तो दिन आपका ज़्यादा बेहतर जाएगा। प्रोफेशनली आपने अपने लिए काफ़ी अच्छी सिचुएशन क्रिएट कर ली है। बिजनेस अगर आपका निजी व्यवसाय है या बिजनेस में आप कुछ पॉजिटिविटी एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो यही आज का दिन शुभ समय है और नए वेंचर या नए प्रोजेक्ट को भी आज के दिन आप स्टार्ट करने की कोशिश कर सकते हैं।
बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। कुंभ राशि वालों, अगर आप स्थान परिवर्तन के बारे में सोच रहे हैं, रिलोकेशन के बारे में सोच रहे हैं, तो आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा या महत्वपूर्ण माना जा सकता है। आज के दिन आपको इस बात को समझना पड़ेगा कि आपके अंदर ही सारी अवस्थाएं हैं, आपके अंदर ही सारी नेगेटिविटी है और आपके अंदर ही सारी पॉजिटिविटी है। कहने का मतलब ये है कि अगर आपको लगता है कि आप काम नहीं कर पाएंगे तो आपके अपने आपको अपने मन को कंट्रोल करना पड़ेगा। नेगेटिव थॉट प्रोसेस को अपने अंदर से हटाइए। आपके अंदर वो सारी क्षमताएं हैं, कॉन्फिडेंस लेवल है जो आप अपने जीवन में क्रिएट करना चाहते हैं, सिनेरियो आप क्रिएट कर सकते हैं। पॉजिटिव थिंकिंग को आज के दिन एम्ब्रेस करिए, नकारात्मकता को अपने जीवन से दूर रखिए और आज के दिन को आप सक्सेसफुली स्पेंड करने की सोच सकते हैं पॉजिटिव थॉट प्रोसेस के साथ। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। आपके लिए परिस्थितियां सामान्य रहेंगी, मन आपका शांत रहेगा। लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव कम होता हुआ नजर आएगा। परिवार के किसी वृद्धतम सदस्य के तरफ से आपको आज के दिन बहुमूल्य राय मिल सकती है जो आपके जीवन में चल रहा कोई ऑनगोइंग स्ट्रेस को बैलेंस आउट कर सकता है। साथ ही साथ आज के दिन पॉजिटिविटी को इंटैक्ट रखते हुए आप अपने लिए कोई महत्वपूर्ण निर्णय ले सकते हैं अपने और अपने परिवार के लिए। आज के दिन कार्यक्षेत्र में भी आपको कुछ ना कुछ प्रोत्साहन मिलेगा या उच्च अधिकारियों से आज के दिन आपको सपोर्ट मिलता हुआ नजर आएगा। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर हूँ। नमस्कार।